आज मैं आप लोग के साथ तीन ऐसे kitchen tips शेयर करने वाली हूँ जो किचन में आपके काफ़ी हेल्पफुल है। छोटे छोटे हैं लेकिन बहुत काम आएँगे। Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के ये छोटे छोटे kitchen tips पसंद आते हैं तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहला kitchen tips. तो सबसे पहला टिप्स है, देखिए इस तरीके के हम मेकअप की चीज़ें यूज़ करते हैं, काजल हो, आईलाइनर हो या फिर कोई भी मेकअप के प्रोडक्ट हो। तो कभी-कभी क्या होता है ना, हम यूज़ करते हैं बट कभी-कभी पड़ा रहता है तो वो सूख जाता है। इस तरीके से मेरे पास ये आईलाइनर है और ये ब्रश वाली है, लिक्विड वाली है, लेकिन ये पेंसिल वाली नहीं है, लिक्विड है और इसमें एक ब्रश लगा रहता है। जैसे हम नेल पॉलिश में ब्रश होता है ना, उसी तरीके से इसमें ब्रश होता है। तो देखिए मैंने ना इसे दो तीन बार ये हैक यूज़ कर लिया है, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए जो इसकी पेंसिल होती है, नोक को आपको निकाल लेना है। ऊपर की नोक जो मोटी हो जाती है, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर कभी बच्चे ख़राब कर देते हैं तो वहाँ पर आप फेंके नहीं। इसमें बहुत सारा अभी भी आईलाइनर है, आप इसे कम से कम चार से पाँच बार और यूज़ कर सकते हैं, हो सकता है कि उसे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये दो टाइम कर लिया, थर्ड टाइम मैं आज वापस कर रही हूँ। तो यहाँ पर बस आपको नोक को उल्टा कर लेना है। एक छोटा वाला प्लकर होता है, एक चिमटे की तरह होता है जो मेकअप वगैरह आईब्रो को सेट करने में यूज़ किया जाता है, उसी से आपको पकड़ के निकाल लेना। हाथ से मत कीजिएगा, हाथ से करेंगे तो घुसेगा नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। प्लकर ही लीजिएगा। उसके बाद देखिए इसकी नोक एकदम सही हो गई है। अगर मान लीजिए कभी-कभी नोक ऊपर की एकदम मोटी हो जाती है ना, जैसे उसके बाल से निकल जाते हैं, तो वहाँ पर आपको कैंची से इस तरीके से इसको सेव कर लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा और आपका जो मेकअप की जो भी चीज़ है एकदम सही रहेगी, आईलाइनर हो या फिर कोई भी मेकअप ब्रश हो। तो आई होप कि ये छोटा सा टिप्स आपको पसंद आए। पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स है चीज़ को लेकर। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है ना, हम चीज़ को एक चीज़ को ग्रेट करते हैं और उसमें से बहुत सारा तो ग्रेटर में ही लगा रह जाता है और आधा तो नीचे ही गिर जाता है। और जब हम हाथ लगाते हैं तो हाथ से ये हाथ में चिपक जाता है और बहुत सारा वेस्ट हो जाता है। तो वहाँ पर आपको बढ़िया सा टिप्स बता रही हूँ। अगर इस टिप्स को अपनाते हैं ना तो आपके चीज़ जितना भी है हाथ में लगेगा नहीं और एकदम ड्राई रहेगा। तो सबसे पहले कि आप ग्रेटर पे थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और ग्रेट करने के बाद चीज़ में थोड़ा सा आप कॉर्नफ्लोर हो या फिर मैदा मिक्स कर दीजिए। देखिए यहाँ पे एक चीज़ क्यूब लिया है तो मैं थोड़ा सा ही ले रही हूँ, जस्ट देखिए एक पिंच लीजिएगा या फिर दो चुटकी। अगर ज़्यादा चीज़ है तो आपको ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लोर लेना होगा, थोड़ा सा है तो थोड़ा लीजिएगा। अब इसको हमें कच्चा नहीं खाना, वैसे तो हम चीज़ को पकाते ही है। तो यहाँ पर आपको ये टिप्स तभी अपनाना है जब आप पिज़्ज़ा बना रहे हो, बेकिंग का काम कर रहे हो, तभी, ऐसे कच्चे खाने के लिए नहीं। तो इसमें मैदा डालने के बाद आप फ्रिज में रखिए या बाहर रखिए, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, हाथों में नहीं लगेगा। और जब भी आप पिज़्ज़ा के भी इसकी टॉपिंग करेंगे तो हाथों में नहीं लगेगा, ईजिली गिर जाएगा। तो बहुत छोटा सा टिप्स है, इसे अपना के देखिएगा, आपके काम बहुत ही आसान हो जाएंगे। और पसंद है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स भी बहुत अच्छा है। देखिए हम चाय पत्ती लाते हैं और चाय पत्ती लाने के बाद क्या करते हैं, हम उसका पैकेट खोल के डब्बे में डाल देते हैं।
डब्बे में डाल तो देते हैं, लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या होती है ना, जब हम चाय बनाते हैं ना तो उसमें जब हमारी चाय पत्ती ख़त्म होने वाली होती है, लास्ट वाली चाय पत्ती जब हम यूज़ करते हैं तो हमारे चाय गंदे हो जाते हैं, काले काले से रह जाते हैं, मुँह में पाउडर से आते हैं। तो उसके लिए आपको चाय पत्ती को छान लेना है। इस तरीके से बारीक वाली छन्नी से आपको छान लेना है। देखिए चाय पत्ती कई तरह की होती है, एक एकदम पाउडर सी होती है और एक थोड़ी सी मोटी और पतली बारीक, दो तीन तरह के मिला के होती है। यहाँ पर जो है चाय पत्ती बारीक वाली है तो मैं इसे दो बार छान रही हूँ ताकि जितना पाउडर है वो निकल जाए। पाउडर निकालने के बाद कैसे चेक करें कि चाय पत्ती में पाउडर है या नहीं। जब हम हाथ लगाएँगे तो बिल्कुल भी हाथ हमारा गंदा नहीं होगा। देखिए इस तरीके से एकदम क्लीन दिखेगा और छानने से पहले हाथ डालिएगा तो हाथ में आपके काले काले से पाउडर आएँगे। तो छोटे छोटे टिप्स है, इसे अपनाइएगा ज़रूर। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके बताइएगा इनमें से कौन सी टिप्स आपको सबसे अच्छी लगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स भी किचन से रिलेटेड ही है। जब हम खाना बनाते हैं, कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन का अलग पेस्ट बनाते हैं, प्याज का अलग पेस्ट बना, टमाटर का अलग पेस्ट बनाते हैं। आज मैं बढ़िया से एक पे ग्रेवी का पेस्ट बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने टमाटर ले लिया, प्याज ले लिया, हरी मिर्ची, अदरक ले लिया। आप लहसुन भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पर लहसुन नहीं ले रही हूँ। और यहाँ पर हम काजू भी डालेंगे। तो यहाँ पर काजू जब आप डालें ग्रेवी में तो इस तरीके के साबुत वाले जो काजू होते हैं वो ना डाल के टूटे हुए काजू जो होते हैं ना वो डालिए। इससे ग्रेवी भी अच्छी रहेगी और टूटे हुए काजू आसानी से पिस जाते हैं और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। कभी कभी क्या होता है जो हम साबुत काजू डाल देते हैं वो पीसते नहीं हैं अच्छे से और ग्रेवी हमारी स्मूथ नहीं बनती है। तो वहाँ पर आपको इस तरीके के जो छोटे वाले काजू होते हैं ना, ये वाले आप ग्रेवी के लिए ही यूज़ कीजिएगा, बहुत ही अच्छा ग्रेवी बनता है, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होती है। तो इस तरीके से और सारी चीज़ों को आपको एक बार में ही पीस लेना। जब कभी इंस्टेंट सा सब्ज़ी बनाना हो पनीर की या मिक्स वेज बनाना हो, मैं तो मिक्स वेज के लिए ये ग्रेवी तैयार कर रही हूँ। इसी के साथ अब इसमें दही भी डाल देंगे। अब देखिए ग्रेवी बनाने का बहुत सारा तरीका है, लेकिन ये वाला शॉर्टकट तरीका है। इस तरीके से जो सारे मसाले एक बार में पीस लीजिएगा, फिर आप तड़का लगाइएगा और जो सब्ज़ी है बहुत जल्दी बन जाएगी, आपको बार-बार अलग-अलग पीसने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। कभी-कभी क्या होता है, हमें जल्दी में रहता है, खाना बनाना होता है, तो वहाँ पर ये वाला टिप्स अपना के देखिएगा, आपके काम बहुत आसान हो जाएंगे। और देखिए मैंने सूखे मसाले डालने के बाद जो हमने पेस्ट बनाया था वो हम डाल देंगे। उसके बाद इसे हम भून लेंगे, अच्छी तरीके से भूनना है। इसके जितना सारा पानी है वो हमें सुखा लेना है। फिर आप जो सब्जी ऐड करना चाहते हैं बनाइए और सब्जी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो ये थे आज के छोटे-छोटे kitchen tips. आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को कौन कौन से कोने से देख रहे हैं, कौन से सिटी से देख रहे हैं, कौन से गांव से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.